नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Sarkari Job Sangam यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं SSC CHSL भर्ती 2023 के बारे में, जिसके लिए जो ऑनलाइन फॉर्म है वो भी शुरू हो चुके हैं। तो अगर आप बारहवीं पास हैं, किसी भी स्ट्रीम से पास हैं, तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फीस कितनी लगेगी, कहाँ से आपको आवेदन करना है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम आपको आगे बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लें, ताकि आने वाली ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले हम आपको भर्ती के बारे में दिखाते हैं। आप वैकेंसी कहाँ से चेक कर पाएंगे, तो आपको गूगल खोल लेना है और गूगल में आपको इस वेबसाइट का नाम टाइप कर देना है सरकारी संगम डॉट कॉम। इस प्रकार से आप लिखेंगे। उसके बाद जैसे आप सर्च कराएंगे W W dot Sarkari Sangam dot com की जो वेबसाइट है कुछ इस प्रकार से आपके सामने खुल के आएगी। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे आप स्क्रॉल करेंगे नीचे जाएंगे तो अगर आप लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में देखेंगे तो यहाँ पर भी देख सकते हैं दिया SSC CHSL ten plus two, यानी कि ये ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसी है, ten plus two online form 2023। आप यहाँ पे भी क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं दिया है SSC CHSL ten plus two online form 2023। तो यहाँ पे जो यानी कि इस बॉक्स में जो करंटली फॉर्म चलते रहते हैं, ट्रेंडिंग में रहते हैं, वो दिए रहते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं इसी पे क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद में कुछ इस प्रकार से पेज खुल के आएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये ten plus two combined higher, CHSL का फुल फॉर्म होता है कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल, यानी कि टेन प्लस टू लेवल की वैकेंसी है। और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं नौ मई से ही फॉर्म चालू हो चुके हैं। आज ग्यारह मई हो चुका है, यानी कि दो दिन पहले से ही ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं। और लास्ट डेट इसकी है आठ जून दो हज़ार तेईस, यानी कि आठ जून दो हज़ार तेईस तक इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। बाकी फी पेमेंट की डेट यहाँ पे दी गई है और ऑनलाइन एग्जाम डेट, इसका जो एग्जाम होगा वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, यानी कि ऑनलाइन एग्जाम होगा। तो जो है दो यानी कि दो अगस्त से लेके बाईस अगस्त 2023 में जो है इसका एग्जाम होगा। अभी के नोटिफिकेशन के हिसाब से अगर बाद में जो है इसे अगर एक्सटेंड किया जाता है, अगर बढ़ाया जाता है, तो उसकी जानकारी आपको यूट्यूब चैनल पर दे दी जाएगी। उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं फीस की अगर बात करें तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, अगर आप इन कैटेगरी से हैं तो आपको सौ रुपये की फ़ीस जो है पे करनी होगी। बाकी अगर आप एससी हैं, एसटी हैं या फिर पीएच हैं यानी कि दिव्यांग हैं तो आपको कोई भी फीस नहीं देना है। और ऑल कैटेगरी फीमेल कैंडिडेट को, यानी कि जो भी फीमेल कैंडिडेट हैं किसी भी कैटेगरी से हैं तो उनको भी कोई भी फीस यहाँ पे नहीं देना है, बिल्कुल जीरो फीस जो है यहाँ पे लगेगी। उसके बाद नीचे चलते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं दिया है एज लिमिट। एज लिमिट जो है 18 से 27 वर्ष मांगा गया है। कम से कम आपकी उम्र 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिक से अधिक जो है 27 वर्ष होनी चाहिए। उसके साथ ही एज में रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, उसके लिए आप नोटिफिकेशन को जो है चेक कर सकते हैं। जैसे ओबीसी कैंडिडेट को तीन वर्ष का, एससी एसटी कैंडिडेट को जो है पाँच वर्ष का, तो इसके लिए एक बार नोटिफिकेशन आप जरूर देख लीजिएगा। नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करके चेक करना है इसके बारे में भी आपको मैं आगे बता दूंगा।
उसके बाद हम बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, यानी कि शैक्षिक योग्यता की। तो यहाँ पे देख सकते हैं कैंडिडेट है पास्ट इंटरमीडिएट, यानी कि टेन प्लस टू आप पास होना चाहिए। किसी भी स्ट्रीम से अगर पास हैं तो आप SSC CHSL ten plus two की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे दिया गया है वैकेंसी के बारे में कि टोटल कितनी वैकेंसी है। तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है 1600 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। हालांकि शायद ये वैकेंसी टेंटेटिव है, इन वैकेंसियों को इंक्रीज भी किया जा सकता है, लेकिन अभी जो नोटिफिकेशन में मेंशन किया गया है 1600 पोस्ट मेंशन किया गया है। अब इसमें जो अगर मान लीजिए SSC CHSL को आप क्वालिफाई करते हैं या फिर आपको पता होना चाहिए कि इसमें किस किस यानी कि पद के लिए वैकेंसी होती है, तो यहाँ पे देख सकते हैं एलडीसी, एलडीसी मतलब लोअर डिवीजन क्लर्क की वैकेंसी होती है, जेएसए यानी कि जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट की वैकेंसी होती है। उसके बाद में पीएसए यानी कि पीए का मतलब होता है पोर्टल असिस्टेंट, एसए का मतलब होता है सॉर्टिंग असिस्टेंट, इसकी वैकेंसी होती है। और डीईओ यानी कि डाटा एंट्री ऑपरेटर की भी वैकेंसी होती है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, अगर आप डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपका टेन प्लस टू जो है वो साइंस स्ट्रीम मैथमेटिक्स के साथ में होना चाहिए, तभी जो है आपको डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट मिलेगी, अन्यथा आप इन दोनों पदों के लिए जो है एलिजिबल रहेंगे। आप कॉमर्स से हैं, आर्ट्स से हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में अब हम बात करते हैं कि आप नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करोगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दिया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन, आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो जो एसएससी की तरफ से नोटिफिकेशन जारी हुआ है, आप इस नोटिफिकेशन को यहाँ पे देख सकते हैं। वही सारी चीज़ें जो मैंने आपको शॉर्ट में दिखाया, पूरा यहाँ पे डिटेल में मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे आप जो है इसे चेक कर सकते हैं। सैलरी वगैरह क्या कितनी रहेगी सब कुछ यहाँ पे दिया गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं tentative vacancy there are approx सोलह सौ, यानी कि 1600 वैकेंसी अभी दिखाया गया है जो कि टेंटेटिव है, यानी कि ये बढ़ाई और घटाई भी जा सकती है। उसके बाद में यहाँ पे आप पूरी डिटेल जो है चेक कर सकते हैं, पूरा नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है। और अब हम बात कर लेते हैं कि आपको अप्लाई कहाँ से करना है। अगर मान लीजिए आप अप्लाई करना चाहते हैं फॉर्म को, तो अप्लाई कहाँ से करेंगे। तो अप्लाई के लिए यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन के सामने क्लिक here का ऑप्शन दिया है। सिंपल सा आपको क्लिक here के ऊपर क्लिक कर देना। ठीक, जैसे आप क्लिक here के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, अगर जैसे आप फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो आपको रजिस्टर नाउ के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप रजिस्टर नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके सामने खुल के आएगा। तीन स्टेप में रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है कंप्लीट करना होगा, बहुत ही ईजी है, आप इसे जो है कंप्लीट कर लीजिएगा या फिर नेक्स्ट वीडियो में हम आपको रजिस्ट्रेशन का पूरा प्रोसेस आपको बता देंगे। उसके बाद में अगर आप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको एक यूजर नेम या फिर यूजर आईडी कह सकते हैं और साथ ही एक पासवर्ड आपको बनाना होता है, वो आपको मिल जाता है। उसके बाद में यहाँ इस यहाँ पे जो है आपको यूजर नेम पासवर्ड डाल के और एक कैप्चा कोड डाल के लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप जो है उसके बाद में आवेदन कर पाएंगे। लेकिन अगर जैसे आपने इससे पहले कोई एसएससी जीडी का या फिर SSC का या फिर एसएससी सीजीएल का या फिर एसएससी एमटीएस का एसएससी या फिर एसएससी दिल्ली पुलिस का। एसएससी का अगर आपने कोई भी फॉर्म भरा था तो आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपने उसी यूजर नेम यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड से जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है, मान लीजिए आप भूल गए हैं तब आपको कैसे पता करना है कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या था जब आपने कोई फॉर्म भरा था एसएससी का। तो आपको उसके लिए क्या करना है, फॉरगेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है और सिंपल सा यहाँ से आपको अपने स्टेट का नाम, जो भी आपका राज्य है, आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। और सेलेक्ट करने के बाद में आपको ये ध्यान देना होगा कि आपने जब भी फॉर्म भरा था उस समय ईमेल आईडी कौन सी लगाए थे और Mobile नंबर कौन सा लगाया था। दोनों में से कोई भी एक चीज़ अगर आप ध्यान कर लेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा। तो चाहिए आप ईमेल आईडी यहाँ पे डाल दीजिए या फिर Mobile नंबर, कोई भी एक चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं बीच में आर लगा है तो कोई भी एक चीज़ यहाँ पे डालिए। और जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद में एक ओटीपी जाएगा, चाहे आप ईमेल आईडी पे डालेंगे तो ईमेल आईडी पे जाएगा और Mobile नंबर डालेंगे तो Mobile नंबर पे डालेगा। तो आप उस ओटीपी को डाल के जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपके सामने आ जाएगा, यानी कि शो हो जाएगा। उसके बाद में वहाँ पे आपको पासवर्ड क्रिएट करने के लिए बताएगा, तो आपको दोबारा से अपने पासवर्ड को बना लेना है। और बनाने के बाद में सिंपल सा इसी प्रकार से यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड डालना है और उसके बाद में जो कैप्चा दिख रहा है, कैप्चा यहाँ पे आपको डाल देना है। डालने के बाद में जैसे आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप एसएससी के पोर्टल पे जो है लॉगिन हो जाएंगे। ठीक, यहाँ पे लॉगिन होने के बाद में देख सकते हैं combined higher secondary ten plus two level examination 2023। ठीक, यहाँ पे अब आप जो है यानी कि सीएचएसएल की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको अप्लाई का ऑप्शन मिल जाता है। ठीक, अप्लाई के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे पूरा एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने खुल के आ जाएगा और यहीं से आपको फॉर्म पूरा जो है अप्लाई करना है। फिलहाल इस वीडियो में हम आपको अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस नहीं बताएंगे, नहीं तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।